नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों एक लेटर आप लोगों के सामने है, ऑर्डर लेटर। साथियों इस लेटर के अनुसार एक बार फिर से काफ़ी सारे साथियों को कौशल रोजगार निगम से बाहर कर दिया गया है। क्यों कर दिया गया है उसका कारण भी आप लोगों को बताएंगे। इस लेटर में साफ साफ बताया गया है। हो सकता है कभी भविष्य में आप लोगों के सामने भी शायद ये परेशानी आ जाए, क्योंकि काफ़ी सारे साथी हैं जो कौशल रोजगार निगम में काम करना भी चाहते हैं और कुछ नहीं भी करना चाहते हैं। तो जो करना चाहते हैं उनको अगर निकाल दिया जाए तो उनके सामने परेशानी हो जाती है। तो आइए जान लेते हैं विस्तार से इसके बारे में और क्या कुछ इसमें बताया गया, किस कारण से निकाला गया है। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है the contractual working in production quality control and transport sanction through HKRN, यानी कि जो क्वालिटी कंट्रोल है और दोस्तों यहाँ पर यह बताया गया प्रोडक्शन जो यूनिट है दोस्तों इस वीटा प्लांट की। जी हाँ दोस्तों, वीटा प्लांट में काम करने वाले कर्मचारियों को इसमें कौशल रोजगार निगम से बाहर किया गया है। तो इनके प्रोडक्शन और क्वालिटी कंट्रोल ट्रांसपोर्ट जो सेक्शन है, जो पार्ट है, उसके जो कर्मचारियों को निकाला गया है, इसमें कारण क्या बताया गया है वो देख लेते हैं। Withdrawal from the Haryana Kaushal Rozgar Nigam effect एक दस दो हज़ार बाईस, यानी कि जो निकाला गया दोस्तों उसको एक अक्टूबर से लागू माना जाए, इसमें ये बात बोली गई। हालांकि लेटर तो अब आया है लेकिन एक अक्टूबर से इसको माना जाए, यहाँ पर यह बात बताई गई है। As there no provision of over time in the portal and staff of these section has to work in two shift और extra hour for smooth running of the milk plant. यानी कि क्या है दोस्तों, ये जो स्टाफ है जो जो निकाला गया है वो क्या करता है, मिल्क प्लांट को अच्छे से स्मूथली चलाने के लिए इनको क्या करना पड़ता है कर्मचारियों को कि एक्स्ट्रा टाइम लगाना पड़ता है, ओवर टाइम करना पड़ता है और शिफ्ट में भी काम करना पड़ता है। और इस तरह का कोई प्रोविजन कौशल रोजगार निगम में फिलहाल तक तो नहीं है। ठीक है, तो एक्स्ट्रा वो जब ओवर टाइम करेंगे तो उनकी सैलरी हर महीने कम ज़्यादा होती रहेगी। और जो जो पोर्टल है दोस्तों उस पर जो है अटेंडेंस लगाने का जो प्रोसीजर है वो एक फिक्स तरीके से ही अटेंडेंस लगती है, उसमें एक बार कटेगी या फिर नहीं कटेगी, इस तरह से भी चलता है। लेकिन हर महीने सैलरी कम ज़्यादा होना, ओवर टाइम लगाना, शिफ्ट में काम करना, इस तरह का कोई भी प्रोविज़न उसमें नहीं है। अटेंडेंस लगाते समय अगर वो उनको परेशानी आती होगी तो ज़रूर इसलिए इनको बाहर निकाल दिया गया है, वैसे अदरवाइज कोई कारण नहीं है। अच्छी बात दोस्तों यहाँ पर ये रही, this staff will be continued, यानी कि यह जो स्टाफ है लगातार काम करता रहेगा as previously practice from the existing contractual, यानी कि जिस तरह से पहले काम करता था कॉन्ट्रैक्ट पर, जिसके भी थ्रू यहाँ पर बताया गया है Baba Haridas security service and labour contractor. तो इस लेबर कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू दोस्तों ये जो बाबा हरिदास जो सिक्योरिटी एजेंसी है इसके थ्रू यहाँ पर ये काम करता रहेगा एक दस दो हज़ार बाईस, यानी कि आगे एक अक्टूबर से आगे लगातार ये अपना काम कंटिन्यू करता रहेगा। लेकिन जो परेशानी कौशल रोजगार निगम के सामने आ रही है, इनकी एक तो सैलरी के संबंधित और हाजिरी लगाने के संबंधित दोस्तों परेशानी आई होगी। ये बात दोस्तों स्टार्टिंग में जब मीटिंग हुई थी, ठीक है, सीईओ साहब के साथ अलग अलग जो है अलग अलग जो डिपार्टमेंट उनकी, तो उस दौरान भी ये बात उठाई गई थी। उस समय भी इस तरह की जो परेशानी बताई गई थी, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे कर्मचारियों को कौशल रोजगार निगम में डाल दिया गया। अब डाल दिया गया तो डालने के बाद रियली जो परेशानी है वो सामने आई है, ठीक है। तो सामने आने के बाद दोस्तों इनको एक बार फिर से कौशल रोजगार निगम से बाहर कर दिया गया है, विड्रॉल कर दिया गया है। ये मैसेज भी इन साथियों के पास भेजा गया है। ये जो अपडेट हमारे पास जसविंदर कश्यप जी ने भाई ने भेजी है, तो भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। इन्होंने स्पेशल बोला था कि सर इस पर वीडियो बनाइए, तो वीडियो दोस्तों आप लोगों के लिए बना दी गई है ताकि सभी को ये जानकारी मिले कि इस तरह का कोई प्रोविज़न, कोई प्रावधान कौशल रोजगार निगम में नहीं है कि अगर आप लोग मान लीजिए एक ही दिन में या फिर कभी कभी पहली शिफ्ट में कभी दूसरी शिफ्ट में इस तरह से काम करते रहते हैं या फिर ओवर टाइम करते हैं, आपकी सैलरी भाई किसी महीने ज़्यादा हो जाती है किसी महीने कम, तो इस तरह का कोई प्रोविज़न नहीं है कौशल रोजगार निगम में अटेंडेंस का। इस वजह से आप लोगों को बाहर किया गया है, बाकी और कोई परेशानी नहीं है। आप लोग अच्छे से आराम से काम करते रहिए जैसे आप करते आए हो। Dear Kumar, your withdrawal request has been approved successfully. तो जो आपका जो डिपार्टमेंट है उसने इसको बाहर निकाल करने के लिए रिक्वेस्ट भेजी होगी और उन्होंने आपकी रिक्वेस्ट अप्रूव कर दी और आपको बाहर कर दिया कौशल रोजगार निगम से। तो दोस्तों ये थी एक अपडेट आप लोगों के लिए। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कौशल रोजगार निगम से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.